अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको एक ऐसी रेमेडी बनाना बताऊंगी जो मेरे लिए तो बहुत काम की है, उम्मीद है कि आपके लिए भी बहुत यूज़फुल होगी। आज मैं आपको बताऊंगी आप होठों की केयर कैसे करें। तो देखिए, मैंने यहाँ पे गुलाब की पत्तियाँ ली हैं, इनको पहले मैंने धो लिया है और धो करके इनका पानी बिल्कुल सुखा लिया है। आप गीली पत्तियों को बिल्कुल इस्तेमाल ना करें, इसमें पानी का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं होगा। तो इस तरह से मैंने पत्तियों को सुखा करके पानी में धो लिया और फ्रेश पत्तियाँ ली हैं और उसका पानी बिल्कुल सुखा लिया है। अब मैंने इनको थोड़ा सा क्रश करना है, तो क्रश करने के लिए मैंने इस तरह से एक इसमें जार में इसको डाल लिया है। अब हल्के हल्के से मैं इसको क्रश कर लूँगी और इसी तरह से आप इनको क्रश कर लें और अपने होठों की आप केयर करिए। तो जिन लोगों के होंठ ख़राब हो जाते हैं, फटने लगते हैं, जलन होती है और स्किन उतरने लगती है और बहुत ज़्यादा अपने होठों से परेशान हो गए हैं, और वो लड़कियाँ जिनके होंठ काले पड़ गए हैं, ज़्यादातर लिपस्टिक लगाने से होंठ काले पड़ जाते हैं, तो जिन लोगों के होंठ काले पड़ गए हैं तो इस स्क्रबर की मदद से अपने होठों को साफ़ कर लेंगे, बिल्कुल पिंक बना लेंगे। तो आप इस रेमेडी को ज़रूर इस्तेमाल कीजिए और ये रेमेडी सिर्फ तीन चीज़ों से मिलकर ही बनेगी। मैं घर पर ही आपको घर के ही सामानों से बहुत जल्दी से बनाना इसको बता दूंगी कि कितनी आसानी से आप इसको घर पर तैयार कर लेंगे। आपको बाज़ार से महंगी महंगी क्रीम और महंगे महंगे बाम लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप घर पर ही नेचुरल तरीके से होठों के लिए स्क्रबर बनाएंगे। तो ये बहुत ही आसान है बनाना। देखिए, मैंने इसको कूट लिया है। इसको बहुत ज़्यादा नहीं कूटना, बस एक दरदरा सा ही इसको रखना है, बिल्कुल बारीक नहीं करना। तो देखिए, मैं दिखाती हूँ आपको किस तरह से मैंने इसको दरदरा सा कूट लिया। बस इस तरह ही हमें इसको रखना है। अब इसको हम निकाल लेंगे। तो देखिए, मैं इसको इसमें से निकाल लूँगी और निकाल करके फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरह का ये बन करके तैयार हुआ है। तो अगर आप पिंक कलर का रोज़ लेंगे तो ये पिंक कलर का बनेगा और अगर आप रेड कलर का रोज़ लेंगे तो रेड कलर का बनकर तैयार हो जाएगा। आप कोई भी रोज़ ले लें, इसमें कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। किसी भी तरह का, किसी भी कलर का आप फूल ले लें, लेकिन वो एक ही काम करेगा, आपके होठों को बिल्कुल साफ़ सुथरा, मुलायम और, और पिंक बना देगा। तो देखिए, मैंने इसको निकाल लिया है। तो ये देखिए, अभी मैं थोड़ा सा ही आपको बना कर के दिखा रही हूँ और ये थोड़ा सा भी मेरा आठ दिन तक चल जाएगा, क्योंकि हमें थोड़ा थोड़ा सा लेकर ही अपने होठों पे स्क्रब करना है। तो देखिए, इस तरह से आप इसको एक कटोरी में निकाल लें और उसके बाद अब मैं बताऊंगी आपको इस पर किस चीज़ का आपको इस्तेमाल करना है। अगर आपको इसको ज़्यादा समय तक रखना है तो आप इसमें नारियल का तेल भी ऐड कर लें। मैंने इसमें नारियल का तेल ऐड नहीं किया क्योंकि मुझे सिर्फ आठ दिन के लिए ही इसको रखना है और मैंने यहाँ पर वैसलीन का इस्तेमाल किया है। तो वैसलीन हमारे होठों को बहुत अच्छा सा एक मॉइस्चराइज़र का काम करती है, होठों की जो गंदगी होती है उसको ख़त्म करती है और बहुत अच्छे से हमारे होठों को क्लीन करती है। तो क्लीनर का काम करने के लिए वैसलीन बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। तो देखिए, मैंने यहाँ पर वैसलीन को ले लिया है। तो मैंने यहाँ पर बस एक थोड़ा सा एक चम्मच के बराबर ही वैसलीन को लिया है। आप इसी तरह से जितनी क्वांटिटी आप इसकी बनाएं बस उसके अकॉर्डिंग आप वैसलीन को ले लें। तो वैस मैंने वैसलीन को देखिए इस रोज़ की पत्तियों में मिक्स कर लिया है। अच्छी तरह से आप इसको मिक्स कर लें, बहुत आसानी से मिक्स हो जाता है। और उसके बाद मैं आपको बताऊंगी किस चीज़ का आप इसमें इस्तेमाल करें। तो बस एक चीज़ इसमें और इस्तेमाल करनी है आपको, और उसके बाद आपका ये बन कर के बिल्कुल तैयार हो जाएगा। और मैं आपको इसको लगाना भी बताऊंगी किस तरह से आप इसको लगाएंगे। तो हफ्ते में आप दो तीन बार भी इसको लगा लेंगे तो भी आपको बहुत अच्छा इसका रिज़ल्ट देखने के लिए मिलेगा। तो देखिए मैंने इसमें वैसलीन को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और अब मैं बताऊंगी इसमें किस चीज़ का आपको इस्तेमाल करना है। तो आप इसमें चावल के आटे का इस्तेमाल करें। मैंने यहाँ पर चावल का आटा ख़ुद ही बनाया है। चावल को मैंने दरदरा कूटा है। आपको बस चावल दरदरा ही कूटना है, बिल्कुल बारीक बिल्कुल भी नहीं करना। तो दरदरे चावल को आप इसके अंदर मिक्स कर दें। चावल जो है स्क्रब का बहुत अच्छा सा काम करता है, स्किन को क्लीन करने में मदद करता है। तो देखिए मैंने अच्छी तरह से इसको मिक्स कर दिया है। बस इसी तरह से आप इसको मिक्स कर लें और आप इसको एक किसी भी छोटे से कंटेनर में रख दें। तो देखिए यहाँ पर मेरे पास एक क्रीम की एक खाली डिब्बी थी, मैं इसी में इसको स्टोर कर दूँगी। इसी में आप इसको रख दें। इस तरह से कोई भी बर्तन ले लें, आप डिब्बी ले लें, कुछ भी लेकर के आप उसके अंदर इसको रख दें। इसके बाद आप इसको जब यूज़ कर लें और उसके बाद आप इसको फ्रिज में रख दिया करें। तो देखिए मैंने इसको बना लिया है। अब मैं आपको बताऊंगी कि इसको किस तरह से हमें इस्तेमाल करना है। तो ये बहुत अच्छा सा बन कर के तैयार हो गया है। इसमें जो वैसलीन है उससे बहुत अच्छी हमारे होठों में चमक आने वाली है और जो चावल है तो उससे बहुत अच्छे से स्क्रब हो जाएगा। जितनी भी हमारी डेड स्किन होगी तो वो सब निकल जाएगी। तो इस तरह से आप थोड़ा सा लेके अपने होठों पे बस मसाज कर लिया करें। हफ्ते में दो तीन बार आप इस तरह से मसाज करेंगे तो आपके होंठ बिल्कुल क्लीन हो जाएंगे। और वो बहनें जो लिपस्टिक लगा करके परेशान हो गई हैं, उनके होंठ काले पड़ गए हैं, तो वो बहुत आसानी से अपने होंठ को वापस पिंक कर सकती हैं। तो इस तरह से आप इसको ज़रूर यूज़ कीजिए। और सर्दी में जिन लोगों के होंठ फट जाते हैं तो वो भी इसका इस्तेमाल करें तो उनको भी बहुत अच्छा इसका रिज़ल्ट मिलने वाला है। तो देखिए मैंने कितना अच्छा सा बना करके तैयार कर दिया है। बस इसको आप बंद करके फ्रिज में रख दें और जितना आपको यूज़ करना है उतना ही निकालें। तो I hope कि आपको ये मेरी टिप पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी टिप पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करिए। तो चलिए चलती हूँ, इंशाल्लाह फिर लौट के आऊँगी एक नई टिप के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।